अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, welcome to Ifrah's kitchen. आज हम आपके लिए रमज़ान मुबारक की बहुत ही ज़बरदस्त सी रेसिपी शेयर करेंगे, जो कि है egg potato pakora की रेसिपी, यानी अंडे और आलूओं से मिलकर ये ज़बरदस्त से पकोड़े तैयार होंगे। चलिए चलते हैं, देखते हैं इसको हमने किस तरह तैयार करना है। सबसे पहले हमने 6 अदद दरमियाने साइज़ के आलूओं को अच्छा सा उबाल के तो छील लिया, इनका छिलका उतार दिया और उनको बहुत बारीक हमने मैशर से मैश कर लेना है। मैश करने के बाद इसमें जो अज्जा ऐड करेंगे उसमें शामिल है तकरीबन एक मुट्ठी के करीब हमने हरा धनिया काट लिया, वो ऐड कर देंगे। और साथ ही हम ऐड कर देंगे इसमें एक छोटे साइज़ की प्याज बारीक बारीक कटी हुई। प्याज आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग शामिल करें, ज़रूरी नहीं है, अगर आप चाहें तो ना शामिल करें। और इसके अलावा इसमें शामिल किया है हमने 4-5 बारीक कटी हुई हरी मिर्चें, आप कम ज़्यादा अपनी मर्ज़ी से कर सकती हैं। इसमें जो मसाले जाएंगे, 1 टीस्पून के करीब नमक, 1 टीस्पून के करीब हमारे पास ये कुटा हुआ सूखा धनिया, 1 टीस्पून के करीब रेड चिली पाउडर है, 1 टीस्पून के करीब हमारे पास ज़ीरा पाउडर है और हाफ टी स्पून के करीब गरम मसाला पाउडर है। इसके अलावा ये हमने 200 ग्राम के करीब चिकन को अच्छा सा उबाल के बारीक बारीक इस तरह हमने इसको श्रेड कर लिया था, इसको भी अच्छा सा मिक्स कर देंगे। अब हमने 6 अंडे उबाल लिए थे, अच्छे हार्ड बॉयल किए थे और इनको दो दो टुकड़ों में हमने काट लेने। दो दो टुकड़ों में काटने के बाद जिस साइड पे जर्दी होगी अंडे की, उसके ऊपर आपने ये मिक्सचर अच्छा सा प्रेस करते हुए एक साइड पे लगा देना है और ये वाइट हिस्सा नीचे रह जाएगा। इस तरह हमने तमाम अंडों के स्लाइसेस किए हुए अंडों को तैयार कर लेना है। और ये हमारे जब सब तमाम अंडे अच्छी तरह इस तरह से तैयार हो जाएंगे, जो पोटैटो और चिकन का मिक्सचर इस पर ऐड कर लेंगे, तो फिर हम इसके लिए बैटर तैयार करेंगे। बैटर तैयार करने के लिए 2 कप बेसन ले लिया था, इसमें 1 teaspoon salt, 1 teaspoon red chilli powder और हाफ टी स्पून के करीब टर्मरिक पाउडर और थोड़ा सा हमने 2-3 टीस्पून के करीब हरा धनिया ऐड कर लिया था। तो इसका मिक्सचर हमने गाढ़ा सा बनाया था, बहुत पतला भी नहीं बनाना, बहुत गाढ़ा भी नहीं। और इसमें अच्छा सा हमने डिप कर लिया अंडे और पोटैटो के ये जो हमने तैयार किए थे। और अब हमने इसको जब ऐड करना है ऑयल में, तो आपने जो मिक्सचर वाली साइड है वो नीचे रखनी है और जो वाइट हिस्सा है अंडे का उसको ऊपर रखना है। और इसको अच्छा सा फ्राई कर लें, 2-3 मिनट तक आपने फ्राई होने देना और पलट लेना है। जो हमारा पोटैटो वाली साइड थी उसको हमने ज़्यादा देर फ्राई करना है, अंडे वाली साइड को सिर्फ 1 मिनट के लिए। ये अच्छा से जब क्रिस्पी और गोल्डन हो जाएगा तो हम इसको निकाल लेंगे। आपने हीट बहुत तेज़ नहीं रखनी। ये देखिए हमारे ज़बरदस्त से egg potato pakora बिल्कुल रेडी टू सर्व है। आप भी बनाएं और एंजॉय कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और अगर रेसिपी पसंद आए तो लाइक भी ज़रूर कीजिएगा और मेरे इंस्टाग्राम के पेज Ifrah's Kitchen को भी ज़रूर फॉलो कीजिएगा और Ifrah's Kitchen Facebook page को भी ज़रूर लाइक कीजिएगा। फिर मिलेंगे नई नई रेसिपीज़ के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।